Hello Friends, Welcome on my YouTube Channel Microbiology by Santosh Napti Friends, आज की विडियो में मैं आपको आपके जो रिजिम से, सर्टिफिकेट से या फिर कुछ डॉक्यमेंट से चाहे वो वर्ड फाइल में हो, चाहे वो एक्सल फाइल में हो, चाहे वो PPT और PowerPoint के फॉर्म में हो या फिर PDF फाइल में हो, तो इस पे आपके जो साइन है या फिर जिसे हम डिजिटल साइन कहिते हैं, वो कैसे पूट अप करने हैं इसके बारे में मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हो, और ये एक सिंपल प्रोसीजर है, जो भी डॉक्यमेंट्स पे आपको आपकी साइन पूट अप करनी है, वो साइन आप डारेकली एक तो ड्रॉ कर सकते हो उस डॉक्यमेंट पे, या फिर जो स्कैन करके आपने आ डीजी साइनर, जो एक फैसिलिटी आपको प्रोवेड करता है, आपके डाकुमेंट्स पे आपकी खुद की साइन पूट अप करने की, और ये एक फ्री साफ्ट्वेर है, कुछ लिमिटेड एक्सेस के साथ, और अगर आपने इसका प्राइसिंग अगर आप देखे यहां के करके, तो ये अलग-अलग प्राइसिंग यहां पे है, ये जो है फ्री है, जिसमें आप त्री डाकुमेंट्स पर मन्थ वहां पे साइन कर सकते हो, वन सेंडर एन मल्टिपल साइनर्स, उसके बाद ये जो सेकंड जो है यहां पे ट्वेल डॉलर पर मन्थ फेंपेड हो, मल्टिपल साइनर्स, उसके बाद टेंपलेट्स वहां पे आपको एवलेबल होंगे, देन ब्रैंडिंग और साइनिंग लिंक्स, उसके बाद जो है टीम करके जो एक वहां पे है, फोर्टी डॉलर्स पर मन्थ फेंपेड एन्यूली, जिसमें आपको अनलिमिटेड डाक अलत उनके फैसिलिटीज है, लेकिन हमें जहां पे जाना है, वो इस पर फोकस करना है हमें, क्योंकि एक तो यह फ्री डॉक्यमेंट्स है, या फिर फ्री है, फ्री आफ चार्च, देन उसके बाद हमें ज्यादा कुछ वहां पे डॉक्यमेंट्स साइन करने के जुरूरत नह है, उस पर आपके साइन कर hedge put up करना है, तो बैक जाके मैं, यहाँ पर यह जी विंडू आपको दिक रहा है, signing word, document तो आप यहाँ से, आपकी जो भी फायल पर आपको sign करना है, या put up करना है, वह आप यहाँ से choose कर सकते हो, एक तो यहाँ पर option है, choose file, drop your file, और अगर आपको सम यहाँ पर document format में या फिर PDF में तो just मैं यहाँ पर documents प्लिक करता हूँ तो यह directly मुझे लेकर जाएगा जो भी मेरे documents save किये वहाँ पर तो यह जो मेरा document से resume पर मैं यहाँ पर sign कैसे करते हैं वह आपको दिखाने वाला हूँ यहाँ पर और जो मेरा resume जो मैंने yes you again sun नाम से save किया है तो उस पर मैं आपको sign कैसे put up करनी है different ways से मतलब download अगर आपने किया है तो भी आप वहाँ पर sign आपकी put up कर सकते हूँ अगर आपने sign करना है draw करना है तो भी आप वहाँ से मतलब वहाँ पर sign put up कर सकते है यह resume मेरा इसके select करके open करता हूँ और यहाँ पर document open हो रहा है तो यह documents यहाँ पर open हो गया जैस थोड़ा समय इसको इस तरह से लेता हूँ so now like this यह resume यहाँ पर open हो गया और अगर आपको sign करना है यहता है नीच से वाला जो हमारा portion रहता हूँ आपर हम sign लेते sign करते यहाँ पर for example यह cursor भी यहाँ पर ऐसा दिख रहा है माई signature करके और यहाँ पर आपको अलग-अलग options है माई signature माई initials अगर आपको click करोगे तो आपको यह तीन option यहाँ पर देखेंगे एक तो आपको directly type करना है आपका नाम यहाँ पर आपको देख रहा है type your name here उसके बाद आप sign जो है आपकी वो draw भी कर सकते हो और अगर आपने आपकी sign scan करके आपके PC में, laptop में या फिर mobile में save करके रखिए तो ओ sign आपको यहाँ पर upload कर सकते हो तो यहाँ पर अगर मैंने type किया मेरा नाम for example संतोश नप्ते तो यह इस तरह से type हो जाएगा और यह अलग-अप्शन्स वहाँ पर आपको मिल जाएगे यह यह 6 प्रकार के options यहाँ पर आपको मिले है और इसमें color भी आप change कर सकते हो इस तरह से यहाँ से color भी आप change कर सकते हो तो मैं just I am putting that green color here for example और बाद में आपको यहाँ से आप cancel भी कर सकते है और जब आप sign करोगे तो यह यहाँ पर click करने के बाद automatically वह आपका जहाँ भी sign करना है वहाँ पर यह put up हो जाएगा या फिर आप वहाँ पर उसको drag कर सकेंगे उसके बाद अगर आपको type नहीं करना है आपको sign draw करनी है तो भी आप sign draw कर सकते हो जब आप draw पे click करोगे तो इस प्रकर की window यहाँ पर open हो जाएगी और आप जैसो आपको sign करना है उस तरह से आप आपके mouse से या फिर laptop पे touchpad से आप यहाँ से sign कर सकते हो तो इस त आपको pen tablet से यूज करके दिखा रहा हो यहाँ पे कि यह जो है यह now I am using this pen tablet here so here इस तरह से आप यह sign कर सकते हो like this here मतलब जो भी sign आपको करनी है तो उसी प्रकार के sign आप कर सकते हो in this way by using pen tablet or simply by your mouse like that तो जो भी sign आपको चाहिए तो बाद में आपको यहाँ पे sign करना है और यह यहाँ से आप clear भी कर सकते हैं चलो आपको sign अच्छी नहीं लगिए तो आप यहाँ से इसको clear कर सकते हो तो फिर से आप कोशिश कर सकते हैं try कर सकते हो कि how to draw this sign here like this तो इस तरह से आप आपकी sign यहाँ पे draw कर सकते हो अगर आपको sign आपने save करके रखिए तो आप यहाँ से upload कर सकते हो तो upload पे करने के बात आपको यहाँ पे एक option आजाएगा upload signature तो जब आप upload signature पे click करोगे तो आपको जहाँ भी आपने आपकी sign save किये वहाँ पे आप जासे आप upload भी sign मतलब जो भी अगर आपने sign save किये तो आप वहाँ पे upload भी कर सकते हो तो इस तरह से तो यहाँ पे मैं ने just ये use करता हो type करके यह मैंने type किया यहाँ पे संतोशन अपते और यह option मैं यहाँ पे select करोगा तो यह select करने के बाद sign पर क्लिक करना है तो यह साइज यहाँ पर आ गई तो इसको आपको बस अच्छी तरह से पूट अपकर करना है, जहाँ भी आपको पूट अपकर करना है, वह से, तो I am putting put up कर सकते हो तो इस तरह से आप यह जो भी documents है चाहे नहीं आपका रेजिम हो चाहे सर्टिफिके maravil हो हो चाहे पुछ other documents हो वहाँ पर यह ne a put up कर सकते हो इस को day वहाँ पर डाली है ओर dov's week यहाँ पर कर सकते हो ऑर भात में इसको आफ इसकी size बढ़ा सकते हो और इसको आप जैसे चाहिए वैसे वहाँ पर आप इस location पर चाहिए उस location पर आप put up कर सकते हो तो इस तरह से यहाँ पर size कम ज़ादा आप कर सकते हो और उसके बाद यहाँ पर यह close के लिए है अगर आपको नहीं चाहिए यह date तो यहाँ से आप cancel कर सकते हो तो यह इतना होने के बाद आपने अभी sign भी put up की यहाँ पे और यह resume का sample मैंने दिखाए यहाँ पी इसी तरह से आप कुण से भी documents पे आपकी sign वहाँ पे put up कर सकते हो और बाद में अभी इसे यह download करना है तो download किसे करना है तो we have to click on done after putting that sign here we have to click on यह sign हमने यहाँ पे put up की then we have to click on done और done करने के बाद यह save हो रहा है so here documents save successfully are successfully completed और उसके बाद हमें यहाँ पे यह document download करना है a download करने देधे आपको यहाँ पे click करना है okay करके और यह जोelier document यहाँ पर download हो गया तो यह हम अब open करके देखते है documents open करके यह यहाँ पर आ गया जो file में sun resume and sign तो यह open करके हम देखते है तो यहाँ पे जो हम ने sign put-up की है वो sign भी अभी यहापर आनी चाहिए तो इस तरह से हम हमारा जो भी documents है तो उस पे हम हमारी sign है वो put up कर सकते हैं तो यह इस तरह से हमारी sign यहापर आ गई और यहापर जो हमने date put up की थी देट भी यहापर आ गई तो इस तरह से आप यह जो free software है यह यूज करके आपके जो भी डॉकुमेंट्स है उस पे आप आपकी sign put up कर सकते हो चाहे हो आपका रेजिम हो चाहे हो other documents हो certificates हो तो उस पे आप यह sign digital sign वहाँ पे put up कर सकते हो तो friends अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो like किजिए comment किजिए and don't forget to share this video with your friends and if you are not subscribed this microbiology by Santosh Napte kindly subscribe this YouTube channel thank you